गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज की फिजिक्स ऑनलाइन क्लास में बीएससी पार्ट फर्स्ट सेकंड के स्टूडेंट्स का स्वागत है। हम Mathematical Physics पढ़ रहे हैं, जिसमें कि आज के लेक्चर का टॉपिक है Curl of a Vector. हमने आपको कर्ली कर्वीलीनियर कोऑर्डिनेट सिस्टम के बारे में बहुत कुछ पढ़ाया, फिर उसके बाद हम उनकी एप्लीकेशंस यानी ग्रेडियंट, डाइवर्जेंस, लाप्लासियन ऑपरेटर और इस चैप्टर में कंसीडर कर रहे हैं Curl की यदि हमारे पास कोई भी ऑर्थोगोनल कर्वीलीनियर कोऑर्डिनेट सिस्टम है तो उसके अंदर हम किसी वेक्टर का Curl किस तरीके से डिफाइन करेंगे और उसको कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं Curl की डेफिनेशन से कि Curl जो है उसको हम एक तो किसी भी वेक्टर के लिए डिफाइन करते हैं, ठीक है, दूसरा कि इसमें हम निकालते हैं उस वेक्टर का लाइन इंटीग्रल। ठीक है, तो पहले हम डेफिनेशन पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा ये लाइन इंटीग्रल के बारे में पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है कि लाइन इंटीग्रल का रोल Curl में बहुत ज़्यादा है, इंपॉर्टेंट है। तो देखिए कि हम यदि मान लीजिए कि कोई भी एक डीएल क्लोज्ड पाथ हम मानते हैं एट द पोजीशन पी, ठीक है, किसी भी बिंदु पी पर यदि हम डीएल कोई क्लोज्ड पाथ, एक बंद पथ की कल्पना करते हैं जो कि एक वेक्टर फील्ड ए में स्थित है, ठीक है, तो उसका जो लाइन इंटीग्रल है वेक्टर का वो क्या हो जाएगा उस क्लोज्ड पाथ के लिए, जिसको हम गामा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, is equal to the integral, close integral A dot DL. ठीक है, लाइन इंटीग्रल की हम डेफिनेशन पहले पढ़ चुके हैं। तो ये जो लाइन इंटीग्रल हमने निकाला है along the closed path, that is called the circular circulation. ठीक है, ये जो हमारे पास हमने गामा निकाला है इसको हम कहेंगे सर्कुलेशन। तो अब ये हमारे पास निकलने के बाद अब Curl की डेफिनेशन क्या होती है कि यदि हम एक ऐसा पथ चूज करें, एक ऐसा क्लोज्ड पाथ चूज करें जिस पर कि इस सर्कुलेशन की वैल्यू जो है वो मैक्सिमम हो, यदि हम एक ऐसा सरफेस या क्लोज पाथ को हम इस तरीके से चूज करते हैं, द लाइन इंटीग्रल और द सर्कुलेशन बिकम्स मैक्सिमम, इसकी वैल्यू क्या हो जाए, मैक्सिमम हो जाए। तो उस स्थिति में या उस कंडीशन में हम क्या करेंगे कि रेशो लेंगे, किस किस का, लाइन इंटीग्रल का और टू the area, यानी उस क्लोज्ड पाथ को कवर किए हुए जो एरिया है जो कि होना चाहिए लगभग टेंड्स टू जीरो, ठीक है, यानी बहुत कम होना चाहिए। तो उन दोनों का जो रेशो है, देखिए डेफिनेशन के बाद मैंने फॉर्मूले के फॉर्म में भी दिखा रखा है कि यदि ये हमारे पास तो हो गया मैक्सिमम, यहाँ पर देखिए लाइन इंटीग्रल की वैल्यू हो गई मैक्सिमम, रेशो लिया हमने लाइन इंटीग्रल का ds से, कब? जबकि limit ds tends to zero है। तो ये जो है ratio that is equal to the magnitude of the curl of the vector field at the position of the area element. तो ये है मैग्नीट्यूड कि Curl का मैग्नीट्यूड जो है वो तो हम इस तरीके से निकालेंगे इक्वेशन नंबर वन के द्वारा। अब बात आती है इसकी डायरेक्शन की, क्योंकि Curl जो है वो एक Vector क्वांटिटी होता है जब भी, भी हम निकालते हैं तो इसकी जो डायरेक्शन होती है वो जो हमने क्लोज्ड पाथ को कवर किए हुए जो सरफेस ली थी उसके परपेंडिकुलर इसकी डायरेक्शन होती है। तो डायरेक्शन कहाँ हो गई इसकी? Is the perpendicular to the plane which contains the area element, जिसके अंदर वो एरिया एलिमेंट हमने लिया था with the maximum circulation around the closed path. तो जो हमने बंद पथ लिया था जिसके लिए सर्कुलेशन की वैल्यू मैक्सिमम हमने ली थी, तो वो जो एरिया एलिमेंट है उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होगा। यदि हम यूनिट Vector है वो एन कैप मानते हैं जो कि नॉर्मल होगा उस सरफेस के, तो हमारे पास Curl का मैग्नीट्यूड यहाँ से आ गया dot n cap is equal to हमारे पास इस तरीके से हम इक्वेशन नंबर टू से निकाल सकते हैं, जो कि और जो whole curl of curl of A है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, तो ये बात हो गई डेफिनेशन की। अब हम इसको निकालेंगे किस तरीके से, तो निकालने के लिए हम क्या कर रहे हैं कि हमने एक इस तरीके से एक ऑर्थोगोनल कर्विलिनियर कोऑर्डिनेट सिस्टम जो है जिसमें कि u one, u two, u three जो है तीनों ही परपेंडिकुलर हैं, जिनमें कि उनके जो एलिमेंट्स हैं वो H one D U one, H two D U two हमने लिए हैं। अब देखिए इसमें हमें किस तरीके से करना है कि हम तीनों ही जो इनके कंपोनेंट्स हैं उनको हम अलग-अलग निकालेंगे, यानी कि you one, you to और you three direction में जो इनके कंपोनेंट्स होंगे उनको अलग-अलग निकालेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं you three component की, ठीक है। अब you three component obvious हमें पता है कि जैसे हमने अभी पढ़ा कि Curl की जो डेफिनेशन और उसकी डायरेक्शन होती है वो हमेशा ही उस सरफेस के परपेंडिकुलर होती है। तो यानी you three component की हम बात कर रहे हैं तो जो सरफेस एरिया है वो हमें कहाँ लेना होगा, वो you one और you to के में सरफेस पर लेना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मान लिया, अब एक हमने इस तरीके से एक एरिया एलिमेंट ले लिया ओ, एल, एम और एन, जिनमें कि इनकी डायरेक्शंस आपको दिखाई दे रही है। सर्कुलेशन है तो ऑब्वियस है क्लोज्ड पाथ करने के लिए हमने इनको डायरेक्शन जो है इस तरीके से ली है और डिस्टेंस जो हमारे पास है that is the H one D U one at the U one and H two D U two on the U two, ठीक है। तो ये हमारे पास लाइन एलिमेंट्स है जो कि हम कैलकुलेट, जो लाइन एलिमेंट कैलकुलेट करेंगे तब हम इनकी वैल्यू रखेंगे, ठीक है। तो अब हम शुरू करते हैं कि you three को निकालेंगे कैसे। तो उससे पहले हमारे पास क्या होना चाहिए कि Vector A के भी कंपोनेंट हमें पता होने चाहिए कि you one direction में है ए वन, U two direction में है ए टू और you three direction में है हमारे पास ए थ्री ठीक है? तो अब हम यहाँ पर देखिए कि अब हमने अभी अभी बताया आपको कि इसमें क्या है कि कंपोनेंट जो है वेक्टर का वो u1 direction में है a1 तो इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ से जब हम यहाँ पर जाएँगे, यानी O से L पर जाएँगे तो कितनी डिस्टेंस कवर करनी हो रही है? H1 D U one ठीक है? तो लाइन इंटीग्रल की वैल्यू हम निकालेंगे तो हमारे पास सिंपली हो जाएगा A1 इस डायरेक्शन में इसकी वैल्यू है और H1 D U one ठीक है? अब इसके बाद क्या है कि हम निकालेंगे एल एम के लिए, ठीक है? तो एल एम के लिए यानी कि ये कौन सी डायरेक्शन हो गई? You to direction हो गई, ठीक है? तो you to direction में इस पॉइंट पर आने के बाद, देखिए यहाँ पर इस पॉइंट के आने के बाद इसमें जो changes with respect to U two है कि rate of change in line integral in the direction of U two तो दैट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा कि इस पॉइंट पर एल पॉइंट पे जो इसकी वैल्यू थी A one H one D U one उसके रेस्पेक्ट में इसमें जो रेट ऑफ़ चेंजेस है एम तक, जो कि डिस्टेंस ये कवर कर रहे हैं यहाँ तक H two D U two तो उसके रेस्पेक्ट में हम क्या कर देंगे, इसका पार्शियल डिफरेंशियल कर देंगे, ठीक है? रेट ऑफ़ चेंज इस तरीके से निकालते हैं। तो इसके बाद जो थर्ड यानी कि सेकंड था हमारे पास कि एल टू एम ठीक है? तो L to M M to N तो एम टू एन में क्या हो जाएगा हमारे पास कि इसकी जो वैल्यू है, देखिए अब जो यहाँ पर एम टू एम हम निकालेंगे, ये तो हमने निकाला ओ टू एल अब एम टू एन जब हम निकालेंगे तो उसमें इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी कि यहाँ पर इसकी वैल्यू जो थी, ठीक है, उससे ये धीरे धीरे कम होती जा रही है, ठीक है। तो कम होने की वजह से क्या होगा, हमारे पास माइनस, एक तो डायरेक्शन उसकी अपोजिट थी तो इसकी वजह से हमारे पास हो गया ये एल या एम पॉइंट पर उसकी वैल्यू है और इसके साथ ही ये हो गया हमारे पास चेंजेस कि उसमें चेंज कितना हो रहा है, ठीक है। इसके बाद हम निकाल रहे हैं एन टू ओ तो एन टू ओ में क्या है, सीधे सीधे हमारे पास वही डायरेक्शन जो हमने यहाँ पर निकाला था तो इस पर निकाल लेंगे। इसमें क्या होगा कि केवल एक सिंपली माइनस आ जाएगा, भाई यहाँ से लेके यहाँ तक में हम जब निकाल रहे हैं तो इसमें सिर्फ हमारे पास क्या होगा, माइनस साइन आ जाएगा और ए टू यहाँ पर you to direction में जो है वो है ए टू इसका, ठीक है। तो A two D U two H two D U two, ठीक है।
U two direction, यानी ये जो एन टू ओ जो हो रही है ये है you to direction है, तो इसीलिए इसका जो कंपोनेंट है ए का वो है ए टू, ठीक है। अब ये जो हमारे पास है, ये वाला जो निकला है हमारे पास एन टू ओ वाला, तो इसके बाद क्या है कि rate of change along the direction U one क्या हो जाएगी इसमें, कि सिंपली इसका हमने इंटीग्रल ले लिया, ठीक है। अब ये हमने जो रेट ऑफ चेंज किस लिए निकाला है, एल टू एम के लिए। देखिए यहाँ पर कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। जब हम, हमने पहले ओ टू एल लिया, उसके बाद हमने एम टू एन लिया, क्योंकि ये दोनों जो डायरेक्शन थी, देखिए यहाँ पर ये जो दोनों, ये दोनों जो एक्सिस थी ये you one थी, तो इसलिए हमने पहले इनको निकाला है, उसके बाद हम निकाल रहे हैं इनको। तो इस एन टू ओ को हमने निकाल चुके हैं, अब हम किसको निकालेंगे, एम एल टू एम को, क्योंकि यहाँ पर you to direction है और यहाँ पर जो रेट ऑफ चेंज है वो भी हमें you to में ही देखना है, ठीक है। तो एल टू एम कितना हो जाएगा हमारे पास, सिंपली जो हमारे पास इसकी वैल्यू आई थी this plus इसमें जो चेंजेस हो रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए हमने प्लस साइन लगाया, इधर माइनस था क्योंकि डायरेक्शन अलग थी, लेकिन हमने यहाँ पर प्लस साइन ही लिया है क्योंकि इनकी जो डायरेक्शन है एल टू एम की वो you to की डायरेक्शन ही है, तो इसलिए हमें माइनस लगाने की जरूरत नहीं है। तो हमारे चारों डायरेक्शंस में जो हमारे पास एरिया था उसकी चारों साइड्स के लिए हमने निकाल लिया है। तो अब हम हमारे पास जो लाइन इंटीग्रल आएगा that is equal to the along the closed path O L M N O is equal to the sum of the line integrals of the vector field along their sides, कि जो उनकी साइड्स हैं, तो देखिए होल जो आपके पास लाइन इंटीग्रल आने की वैल्यू है वो है O to L, L to M, N, M to N और एन टू ओ, ठीक है। सभी की वैल्यूज हम <clears throat> निकाल चुके हैं और यहाँ पर रख देते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा कि हमारे पास जो ये जो दोनों वैल्यूज हैं ये तो हो जाएँगी कैंसिल आउट, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर ये प्लस है, इधर ये माइनस है, इधर ये प्लस है तो ये माइनस है, ठीक है, ये कैंसिल आउट हो जाएँगी, केवल हमारे पास ये बीच वाली टर्म्स रह जाएँगी। एक तो ये टर्म है और एक हमारे पास ये वाली टर्म है, तो ये दोनों टर्म्स हमारे पास रह जाएँगी। तो इसके बाद हमारे पास क्या होगा कि U one, U two, U three जो है वो इंडिपेंडेंट है, तो जिसकी वजह से क्या होगा कि उनमें आपस में डिफरेंशियल नहीं होगा। जैसे कि हमारे पास जो टर्म थी ना ये वाली ऊपर वाली, तो ऊपर वाली में क्या होगा कि इसमें जैसे ये जो हमारे पास टर्म है तो इनमें दोनों ही है, सेम ही है, तो यहाँ पर you to हमारे पास आ रहा है। अब you to का डिफरेंशियल जो है वो you one के कंपेरेटिव हम नहीं करेंगे क्योंकि ये दोनों क्या है एक दूसरे के इंडिपेंडेंट है, यानी कि किसी भी तरीके की डिपेंडेंसी नहीं है। इंटीग्रल वो डिफरेंशियल आप करोगे तो वो जीरो हो जाएगा। तो हमारे पास जो टर्म आ जाती है वो इस तरीके से आ जाती है कि del A two H two upon del U one minus del A one H one over del U two into में D U one D U two. तो इक्वेशन नंबर थ्री हो गई।
अब Curl की जो हमारे पास डेफिनेशन थी उसके अकॉर्डिंग क्या है, अब Curl की डेफिनेशन को हम यूज करें, ये हमारे पास अभी लिखना है लाइन इंटीग्रल, ठीक है। तो इसके बाद हमारे पास you three component क्या हो जाएगा उसका, यहाँ पर उसमें हम यूनिट वेक्टर लगा लेते हैं along the U three that is equal to the E three. U three curve में जो उसका लाइन, अ, यूनिट वेक्टर है वो हम दो लेक्चर से हम मानते हुए आ रहे हैं, तो उसमें E one, E two, E three लेते हैं, तो you three के अलोंग हो गया ई थ्री। तो ई थ्री हमारे पास यूनिट वेक्टर है, उसकी जो डेफिनेशन है ऑब्वियस है कि डी एस की हमारे पास अब की बार सरफेस एरिया जो डी एस है उसका सरफेस एरिया कितना है, H one H two D U one D U two, that is must be tends to zero, और यहाँ से हो गया उसकी डेफिनेशन, ठीक है। अब हमने सब कुछ चीजें निकाल ली थी, तो हमारे पास जो यहाँ पर देखिए इक्वेशन नंबर थ्री में जो वैल्यूज आई हुई हैं उसके आधार पर हमारे पास डी you one और डी you to भी कैंसिल आउट हो गए और केवल एच वन एच टू नीचे रह गए हैं। तो इक्वेशन नंबर थ्री, अब इस इक्वेशन नंबर जो फोर्थ है जो हमारे पास निकली है you three component, तो उसी के सिमिलरली हम you one component इसी की सिमिलरिटी को देखते हुए और you to component जो है उनको निकाल लेते हैं, जो इक्वेशन नंबर फाइव और सिक्स से हमने आपको बता दिया है, ठीक है। अब Curl जो होगा, फाइनल जो Curl है ऑब्वियस है कि वो तीनों ही कंपोनेंट्स उसमें होंगे, एडअप कर देंगे। तो तीनों कंपोनेंट्स को देखिए हमने एडअप कर दिया और उसके बाद फिर जो ई वन, ई टू और ई थ्री वाली जो वैल्यूज थी उनको हमने अलग-अलग कॉमन ले लिया है। जैसे यहाँ पर देखिए ई वन, तो ई वन में क्या है कि हमने क्या किया कि एच वन कॉमन लिया, तो यहाँ पर एच वन हो गया और इनको हमने एक साथ रख दिया। फिर इस तरीके से हमने one upon H one H two H three को कॉमन ले लिया है और हमारे पास जो वैल्यूज आई हैं तो इसको देखिए कि ये जो लगभग हमारे पास है ये मैट्रिक्स फॉर्म में हम इन्हें लिख सकते हैं। तो मैट्रिक्स फॉर्म में सिंपल तरीका है कि Curl of A that is equal to the this value that is shows by the equation number eight. अब यहाँ पर बात आती है कि ये आपने समझ तो लिया, लेकिन जब तक आप अपने हाथ से नहीं करेंगे, अब जैसे मैं आपको ये पढ़ा रही हूँ तो आप एक बार अपने हाथ से यहाँ तक इसे करके देखें कि क्या हमारी वैल्यूज, क्योंकि हो सकता है कि आप U one, U two, U three यानी कि जो ये हमने सबस्क्रिप्ट्स लगाए हुए हैं जो कि केवल U one, U two, U three में नहीं आ रहे, A one, A two, A three, E one, E two, E three and H one, H two, H three, तो हमारे पास चार टर्म्स हो जाती हैं जो कि सबस्क्रिप्ट में आ रही हैं। तो आपको इन चीजों के लिए पता होना चाहिए कि कहाँ पर क्या आएगा, वो तभी पता लग सकता है जब आप अपने हाथ से यहाँ तक करके देखेंगे।
ठीक है, लेंथी डेरिवेशन है तो आप अगर पेशेंसली करके देख लेंगे और जैसा मैं आपको समझा रही हूँ, एक एक पॉइंट मैंने आपको समझाया है, तो उस आधार पे आप करके देखेंगे तो I think आपको कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब इसी को ही कंटिन्यू करते हुए हमारे पास नेक्स्ट जो है कि जो Curl हमने अभी अभी निकाला है उसको यदि हम डेल क्रॉस ए यानी कि डेल ऑपरेटर और Vector A को यदि हम क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो क्या उससे हमारे पास Curl ऑफ ए का कोई रिलेशन निकलता है? ठीक है, तो Curl ऑफ ए तो हमने निकाल लिया, अब हमें क्या निकालना है, इसका मतलब डेल क्रॉस ए। ठीक है, तो ए की वैल्यू हमें पता है कि Vector A is equal to E one A one E two A two plus E three A three, और डेल ऑपरेटर को जब हम इससे क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो यहाँ पर सिंपली हमने लिख दिया और फिर उसके बाद उनको हम अलग-अलग सेपरेट कर लिया। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर इनकी जो वैल्यूज है उनको सेपरेटली ही हम सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट जो हमारी टर्म यहाँ पर है कि del cross E one A one, इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ से देखिए हमारे पास जो ई वन की वैल्यू थी जो कि हमने पिछले अपने लेक्चर्स में निकाली हुई है, ठीक है, डाइवर्जेंस वाला जो हमारा लेक्चर था उसमें मैंने ये वैल्यूज आपको निकाल के बताया था, तो हम वहीं से इनको उठा रहे हैं और ई वन की वैल्यू हमने वहाँ निकाली थी H one del U one, तो इसको हम यहाँ रख देते हैं। अब देखिए इस टर्म में हमारे पास दो चीजें हो गई, एक तो हमने मान ली phi is equal to A one H one और जो हमारे पास डेल you one था उसको हमने मान लिया B one, B vector B. तो हम, हम किसको यूज करेंगे, Vector आइडेंटिटी को यूज करेंगे कि डेल क्रॉस फाई बी, यानी कि अगर एक स्केलर प्रोडक्ट के साथ Vector है और उसको हम डेल के साथ क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो उसके लिए जो आइडेंटिटी है that is equals to this. अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, फाई और बी की वैल्यूज को दोनों को हम रख देंगे अपनी अपनी जगह पे जो हमारे आइडेंटिटी में आई हुई है। तो उसके बाद देखिए हमारे पास ये वाली टर्म, इसमें क्या है कि ये लास्ट वाली जो टर्म है that is equal to the zero, कि del cross del U one that is equal to zero. ठीक है, तो यहाँ पर ये जीरो होने का मतलब है कि भाई जो फर्स्ट वाली टर्म है वो हमारे पास रह जाएगी। ठीक है, यानी कि जो फर्स्ट टर्म हम सॉल्व कर रहे थे that is equal to the this. ठीक है, यहाँ तक निकल गया। अब इसके बाद क्या होगा कि डेल ऑपरेटर, अब डेल ऑपरेटर अभी तक हम केवल इसको डेल सिंबल, सिंबल फॉर्म में लिख रहे हैं, अभी हमने सॉल्व नहीं किया है। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं तो डेल ऑपरेटर की वैल्यू हमने यहाँ पे लिख दी। अब देखिए यहाँ पर तीन क्रॉस प्रोडक्ट्स हमारे पास हो जाएँगे, E one cross E one, E two cross E three E one and E three cross E one. तो अब हम यूज करेंगे हमारे जो ऑर्थोगोनल कोऑर्डिनेट सिस्टम में जो क्रॉस प्रोडक्ट की प्रॉपर्टीज है उनको। कि देखिए इसमें क्या होगा कि क्रॉस प्रोडक्ट में आपको पता है कि यदि सेम वेक्टर से हम करते हैं क्रॉस प्रोडक्ट तो जीरो होता है और जो अगर 90 डिग्री है तो यहाँ पर ये टर्म्स हमारे दी हुई हैं जो आपने पहले भी पढ़ी हुई हैं। ठीक है, तो यहाँ से हम जब सॉल्व करते हैं तो फर्स्ट टर्म जीरो हो जाएगी, सेकेंड टर्म में आ जाएगा माइनस ई थ्री और थर्ड टर्म में आ जाएगा ई टू। तो देखिए हमने रीअरेंज कर लिया इसको, तो हमारे पास del cross E one A one की वैल्यू आ जाती है दिस, और जिसको कि हम वापस से one upon H one H two H three को अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास ये टर्म आ जाती है। ठीक है, इक्वेशन नंबर इलेवन ए। अब हम क्या करेंगे कि इसी तरीके से सिंपली बाकी की टर्म्स को हम निकाल लेंगे। तो टर्म्स को ये सेकंड कंपोनेंट था जो कि हमने इलेवन बी के द्वारा दिखा दिया, थर्ड कंपोनेंट जो है उसको हमने इलेवन सी के द्वारा दिखा दिया। अब तीनों को हमने क्या कर दिया, उनको हमने उन वैल्यूज में रख दिया और जो डेल क्रॉस ए की वैल्यू है that is given by the equation number twelve, और जिसको वापस हमने किसमें लिख दिया है, मैट्रिक्स फॉर्म में लिख दिया है, और जो कि डेल क्रॉस ए की वैल्यू जो है वो इस तरीके से। अब दोनों इक्वेशंस को अगर हम कंपेयर करें इक्वेशन नंबर एट और थर्टीन को, तो हमें क्या मिलता है कि curl of A that is equals to del cross A. ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये डेरिवेशन भी कंप्लीट हो जाता है। अब प्लीज आप अपने एक बार अपने हाथ से जरूर इन्हें करके देखें। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। So thank you so much and keep watching further video and keep study.